जय माता दी। गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हैं आप लोग? होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, आप अपने कामों में व्यस्त भी होंगे। और मैं यहाँ भी सुबेरे सुबेरे बहुत व्यस्त चल रही हूँ। और यहाँ मैंने अपने लिए एक कप कॉफ़ी बना ली थी और टीवी देखते देखते सुबेरे सुबेरे पतिदेव सो रहे थे, लक्की भी सो रहा था, तो क्यों उनको डिस्टर्ब किया, तो इसलिए मैं यहाँ पे अपना सब्जी का काम करने लगी। काफ़ी सारी मटर थी वो छीलने लगी हूँ। और जैसे ही फ्री टाइम होता है तो ऐसे मैं छील के मटर छीलनी हो, गोभी साफ़ करके रखनी हो या लहसुन छीलना हो तो वो मैं काम कर लेती हूँ। तो बस वही काम मैंने किया है। अब मेरा काम तकरीबन हो गया है, यानी झाड़ू पोछे वगैरह का मैं नहा भी ली हूँ। अब यहाँ पर मैं माता रानी के दरबार में हाजिर लगा रही हूँ, तो आप लोग भी हाजिर लगा सकते हो। जय माता रानी, जय माता रानी, जय माता रानी। और यहाँ जो मटर के छिलके रखे हुए हैं ये मैंने एक परात में डाल कर रख दिए हैं, ताकि मैं नीचे जाऊँगी तो गायों के लिए वहाँ पे डाल दूँ, तो गायें आएंगी तो वो खा लेंगी। तो यहाँ पे इकट्ठे करके मैंने रख दिए हैं। और मटर जो थी वो मैंने डब्बे में डाल के और फ्रिज में रख दी है। तो यहाँ पे मैं बस पूजा का काम कर रही हूँ और बड़े वाली जोत में मैं पूजा लगा रही हूँ ताकि पूरा चौबीस घंटे ये चल सके। तो पूरा दिन जैसे जोत जलती रहती है ना, तो मुझे एक बहुत ही अच्छी पॉजिटिव वाइब्स आती रहती है और बहुत ही अच्छा लगता है। अब यहाँ पे अब यहाँ पे जो मंदिर है ना, पहले ये मंदिर अंदर था, तो वो मैं जैसे घूमती फिरती रहती थी ना, घर में काम करती रहती तो मुझे दिखता नहीं था। अब मैं जहाँ भी जाती हूँ तो मुझे दिखता रहता है, तो मुझे ये लगता है कि आ, मेरे साथ आ, घर में आ, कोई और है, यानी मैं भगवान के माता रानी के दर्शन मैं करती रहती हूँ और उस माता रानी को मैं हेलो हाई करती रहती हूँ, तो मुझे बहुत अच्छा फील होता है। तो मैं चाहती भी यही थी कि मंदिर ऐसी जगह हो जहाँ मैं घूमती फिरती रहूँ और मेरी नज़र जाती रहे, मैं बात करती रहूँ सारा दिन। तो गुनगुनाती रहती हूँ, भजन गुनगुनाती रहती हूँ, मंत्र गुनगुनाती रहती हूँ, तो ऐसा मेरा सारा दिन सिस्टम चलता रहता है। अब यहाँ पे मैं जैसे पूजा करती हूँ ना, एक बार मैं यानी जैसे मार्केट तलन सब जाते हैं तो इकट्ठे मैं फूल मंगा लेती हूँ और उनको मैं फ्रिज में रख देती हूँ। तो डेली उसमें उसी में से ना फूल मैं मंदिर में डेली चढ़ा देती हूँ। तो वैसे बाहर रखेंगे तो ख़राब हो जाएंगे, तो मैं फ्रिज में रख लेती हूँ। तो ऐसे डेली के डेली मैं फूल माता रानी के चरणों में चढ़ा देती हूँ। तो बस यहाँ पे जो है पूजा कर लूँगी और फिर तहलन साहब भी शायद उठ ही जाएंगे, क्योंकि टाइम तो काफ़ी हो ही रहा है। तो चलिए यहाँ पूजा पाठ भी हो गया है। अब मैं आ गई हूँ किचन में और किचन में मैं आलू मटर की सब्ज़ी बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैं इसको मस्टर्ड ऑयल में बना बना रही हूँ। बाकी आप देसी घी में बना सकते हो, कोई भी आप ऑयल में बना सकते हो। यहाँ पे जीरा डाल दिया है, दो साबुत लाल मिर्च डाल दी है और लहसुन प्याज बारीक बारीक चॉप करके रखे हुए थे, वो मैंने डाल दिए हैं। अब यहाँ पे मैं जो टमाटर और हरी मिर्च चॉपर में बिल्कुल बारीक पीस लूँगी और फिर मैं वो डालूँगी। तब तक छोंक भी पक जाएगा। और मस्टर्ड ऑयल को है ना एक बार अच्छे से पका के और फिर थोड़ा सा ठंडा करके तभी मैं तड़का लगाती हूँ, ताकि जो सब्ज़ी में ना मस्टर्ड ऑयल की थोड़ी सी स्मेल ना आए। तो बस वह वही चीज़ कर रही हूँ। यहाँ पे मैं सब्ज़ी में ना बेसिक से मसाले डालूँगी, जैसे हल्दी और धनिया और गरम मसाला, नमक और कसूरी मेथी, बस यही चीज़ें मैं इसमें डालूँगी। और <clears throat> अच्छे से है ना मैं टमाटर वगैरह अच्छे से है ना पका के, और जब तक घी रिलीज़ ना हो जाए ना, यानी जो हमने तेल वगैरह डाला है वो रिलीज़ ना कर दे मसाला, तब तक आ, मसाले को पकाना है। और यहाँ पे मैं जो मसाले के जो डब्बे हैं ना वो साथ साथ मैं कपड़ा आ, कपड़े से साफ़ करके और तब वापस रख रही हूँ, ताकि ये नीट एंड क्लीन रहे। तो यहाँ पे आ, मसाला लगभग पक चुका है। अब यहाँ पे मैं डाल दूँगी जो सब्ज़ी आलू और मटर मैंने पानी में डाल रखे हैं काट के, तो बस वही डाल दूँगी। और ज, ऐसे मैं जैसे सब्ज़ी बनाती हूँ ना मसाले में अच्छे से इनको भून के, जैसे कोई भी सब्ज़ी बनाती हूँ तो अच्छे से मसाले में भून के और तब मैं बनाती हूँ, तो ये जो सब्ज़ी का टेस्ट है ना दुगना हो जाता है। अभी यहाँ पे मैं है ना साथ साथ जैसे सब्ज़ी भून रही है तो एक दो बर्तन है, यानी मैं उनको भी साफ़ करके रख दूँ, यानी चॉपर वगैरह वो साफ़ करके रख दूँगी। और यहाँ पे पतीला धो के और दूध वाले भैया भी आ गए थे, दूध ले लिया था, उसी को छान कर मैं गैस पे रख रही हूँ। तो एक बार में ना मेरे कई सारे काम हो जाते हैं। तो आ, मतलब एक काम के लिए मैं जो है गैस पे, गैस के पास मैं खड़ी नहीं रह सकती हूँ। तो साथ साथ मैं दूध भी रख दिया है और सब्ज़ी भी बना रही हूँ। और ये देखो कितना बढ़िया कलर आ गया ना। अब आपने सूखी सब्ज़ी बनानी है तो यहीं कुकर की लिड लगाकर मंदी आंच पर रखकर एक सीटी आने तक इसको पका लो। लेकिन मेरे को आज थोड़ी सी लिक्विड ही चाहिए थी, गर्म पानी डाल दिया, लिड लगा दी और दो तीन सीटी आने के बाद मैं इसको बंद कर दूँगी कुकर को। और अब यहाँ साथ साथ मैं किचन साफ़ कर रही हूँ, तो ये मेरा जल्दी सी काम हो जाएगा। तो यहाँ पे जो बर्तन बास्केट में रखे थे उनको मैं एडजस्ट कर दूँगी, दो चार बर्तन हो गए उनको भी मैं साफ़ करके रख दूँगी। और यहाँ पे पतीला धो के रख दिया है, तो तैलन साहब उठे हैं तो उनके लिए चाय वगैरह, बेसिकली मैं पीतल के पतीले में ही चाय बनाती हूँ, बहुत टेस्टी चाय बनती है। बस पीतल के बर्तनों में ना थोड़ी मेहनत होती है रगड़ने की, साफ़ करने की, बाकी हेल्दी भी चीज़ें बनती हैं और टेस्टी भी बनती है। तो ये गैस का कपड़ा भी मैंने धो के रख दिया है। और यहाँ पर मैं अपने बोतल में पानी गर्म करके डाल लूँगी और थोड़ा सा पी के। और जैसे बार बार में है ना केटल में पानी गर्म करने की ज़रूरत नहीं होती है, तो बोतल में पानी गर्म करके रख लेती हूँ। जब भी मुझे प्यास होती है तो बस उसी में से मैं पानी ले लेती हूँ। अब यहाँ पे बोतल भर ली है मैंने, और जो पतीले में है वो चाय वाला जो पतीला है उसमें मैं थोड़ा सा दूध गर्म करूँगी। बेसिकली मैं <clears throat> आधा गिलास दूध पीऊँगी और आप लोगों के साथ कुछ गपशप भी करती रहूँगी। तो बस यही है। और साथ साथ टीवी भी चल रहा है, तो टीवी चल रहा है तो भाई मेरी नज़र भी उधर जा रही है। तो ये हो गया है मेरा दूध गर्म, और भाई जिसने पीना वो आ जाओ। तो यहाँ अपना जो दूध लेके और मैं आ गई हूँ, और यहाँ पे टीवी चल रहा है तो मैं थोड़ा सा थोड़ी देर देखूँगी टीवी और साथ साथ में दूध पीऊँगी। तो आप लोगों का मॉर्निंग रूटीन क्या होता है तो मुझे मेरे साथ मतलब मेरे साथ आप लोग शेयर कर सकते हो कमेंट के थ्रू। तो यहाँ पे अब यहाँ पे जो सूट काट रखा था बस मैं वही सी लूँगी। अब टाइम दोपहर के बाद का टाइम है ये, तो थोड़ा सा काम रह गया था मशीन का, तो बस मैं वही कर रही हूँ। और ये जो सूट है ना आ, मतलब इतना बढ़िया सिला था ना, बहुत ही बढ़िया ये सिला था। तो एक टेलर से भी मैं सूट सिलवाती थी ना कभी पहले, एक दो मैं सिलवाया है तो मेरे को मतलब आ, अच्छी नहीं लगी उन लोगों की सिलाई, एक फिटिंग की प्रॉब्लम होती थी। तो अब मैं खुद सारे सिल रही हूँ, बेटी के लिए भी मैं सिल रही हूँ, तो मुझे बेहद पसंद है। और मेरी बेटी को तो ना मैं जैसे आ, सिल के देती ना उसी की फिटिंग उसको पसंद आती है, तो उसके और मैं अपने आ, खुद ही सिलती हूँ। तो जैसे ही मेरे पास थोड़ा सा फ्री टाइम होता है ना, मुझे लगता है कि ये फ्री टाइम है, तो मैं फ्री कभी भी नहीं बैठती हूँ। उस फ्री टाइम को मैं इतना अच्छा सा यूटिलाइज़ करती हूँ कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा एक्टिविटी करके। तो बस यहीं यहाँ पे मैं वही चीज़ कर रही हूँ। और एक मैट भी शुरू कर रखा, कभी मैं मैट का काम करने लग जाती हूँ। एक सिस्टर की स्वेटर शुरू कर रखी क्रोशिया से, थोड़ा बहुत मैं कभी उसका कर लेती हूँ, कभी मेरा सिलाई का काम होता है, तो फ्री टाइम को मैं ऐसे यूटिलाइज़ करती हूँ। तो भाई ये जो है, मैं जो प्लाजो में है ना लास्टिक लगाने का काम फाइनली चल रहा है, तो बस मैं वो उसी को एडजस्ट करके और उसको सिलाई लगा दूँगी। बस मेरा ये सिलाई का काम भी हो जाएगा और फिर मैं बनाऊँगी अपना लंच। और तेलन साहब पता नहीं खाएंगे नहीं खाएंगे, क्योंकि चाय के साथ उन्होंने वो चटर पटर कुछ खाई खाते ही रहते हैं, तो पता नहीं मतलब कुछ हैवी ऐसा हो जाता है। तो जैसे छुट्टी होती है ना तो ब्रेकफास्ट में उनको थोड़ा सा हैवी कुछ दे दो ना तो वो लंच स्किप कर देते हैं। फिर खाना जो है ना रात का खाना होता है वो जल्दी खा लेते हैं। तो यहाँ पे वही चीज़ें चल रही हैं। तो ये है कि एक दिन सूट की कटिंग कर ली, एक दिन एक चीज़ सिलाई कर ली, एक दिन एक चीज़ की सिलाई कर ली, यानी एक दिन पैंट सिल ली तो एक दिन मैंने कमीज़ सिल लिया।
तो बस वही कर रही हूँ और साथ साथ कथा चला रखी है और वो कथा मैं सुन रही हूँ। ऐसे ना थोड़ा सा माइंड भी सेट होता है और अच्छे से काम भी हो जाते हैं।
वेरी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखो अभी सवा दो हो गए हैं, अब आप लोगों से गुड मॉर्निंग हो रही है, यानी अभी मेरी गुड मॉर्निंग हो रही नहीं, गुड मॉर्निंग बहुत जल्दी हो गई थी। बेसिकली छः बजे से पहले ही पानी आ गया था, तब की मैं उठी हुई हूँ, लेकिन फिर मैं काम में लगी रही। और आज फाइनली एक सूट जो कटिंग की थी ना, उसकी सिलाई करके और धो के सुखा दिया है। तो एक मिनट मैं मोटर बंद कर देती हूँ। और यहाँ की तो मैंने लाइट भी नहीं जला रखी है। तो उसको धो के और सुखा दिया है। और खाने का ऐसा अच्छा है कि पति देव को तो वो उठे थे ग्यारह बजे के आसपास और चाय के साथ उस उन्होंने चटर पटर खा ली। अब, अब उनको तो भूख नहाएंगे तब तक लगेगी नहीं भाई, और नहाए अभी है नहीं। और मेरे को, मैं उनके बेसर रह जाती हूँ, मेरे को भूख लग जाती है, लेकिन मैं ये सोचती हूँ चल इकट्ठे ही खा लेंगे, इकट्ठे ही खा लेंगे। बेसिकली उनकी छुट्टियाँ पड़ रही है ना। अब भी मैं लक्की की रोटी बना के लेके गई ना, आलू की सब्जी के साथ खिलाई आज मैंने उसको रोटी, और थोड़ी सी मैं मूंगफली लेके गई थी। तो कहते तू खा लिया कर, मैंने कहा कैसे खा लूँ, ऑफिस में चले जाते हो जब तो ये होता है कोई घर पे है नहीं, तो अभी घर पे हो तो फिर मैं ये सोचती हूँ कि इकट्ठे ही खा लें। अब वो खाएंगे, मतलब अब देखो सवा दो हो गए हैं, कब नहाएंगे कब वो खाना खाएंगे, मतलब ये हो जाएगा कि तीन साढ़े तीन चार का टाइम हो जाएगा, फिर रात को नहीं खाएंगे वो, उनका यही कुछ रहता है। अब वो सवेरे यानी जो सौंठ के लड्डू डाल रखे हैं या गाजर का हलवा है वो खा लेते हैं, मैं वो खाती नहीं हूँ, तो उनको भूख लगती नहीं है। और जिस दिन जैसे तीन चार दिन नहीं खाती, एक दिन बीच में खा लेती तो मेरे को भी नहीं लगती पूरा दिन भूख फिर। तो अभी का सीन ये है कि भाई मेरे को तो भूख लगी हुई है, अब उनको खानी नहीं है, मेरा अकेले खाने का मन नहीं है, तो क्या किया जाए, कॉफ़ी बना लूँ। तो अभी मैं ऊपर से नीचे आई ना, तब मैंने मोबाइल उठाया तो सोचा आप लोगों से गुड मॉर्निंग भी बोल देती हूँ, और बेटी की कॉल आई हुई है। बेसिकली हस्बैंड जी जाएंगे कल उसके पास, तो उससे भी कॉल करके पूछती हूँ भाई तेरे को क्या कुछ सामान चाहिए। तो बाकी सौंठ के और मेथी के लड्डू मैंने डाल दिए उसके लिए, और गाजर का हलवा डाल दिया है, और बाकी उससे पूछूंगी और क्या मंगवाएगी वो। तो बेटी से मैं बात कर लेती हूँ और कॉफ़ी बना लूँ, दूध वाली कॉफ़ी, चल देखती हूँ। देखो ये सूट है ना, सिल का हो गया है रेडी। ये देखो ये प्लाजो है, ये देखो, और इसके ना मैं यहाँ पे ये ब्लैक कलर की लेस लगा दी है, ना तो नीचे से दिखती है ना ये ऊपर से दिखती है, ये गुम लेस लगाई मैंने। और ये कमीज, ये देखो ये कमीज, और इसके ना ये बड़े वाले कॉलर हैं, ये वाले बहुत बढ़िया सिला हुआ। और इसकी भी बाजू में यहाँ पे लेस लगा दी, और ये साइड में, और ये नीचे। तो ये ना, और ब्लैक शॉल है मेरे पास, तो ये बहुत अच्छा सेट बन गया मेरा। तो अभी मैं इसको, ये देखो, ये ऐसे करके जब पहनूंगी ना, जब पूरा दिखाई देगा ये, तो शायद मैं कल ही पहन लूँ। तो ये है ना भाई, सील भी दिया, धो के सुखाया और अब प्रेस करके और फिर आप लोगों के साथ इसे मैं शेयर कर रही हूँ। ये देखो, और बहुत मस्त कॉलर बनी है ये। कभी टेलर ने भी ऐसी मस्त कॉलर नहीं बनाई, जो कि मैंने, मतलब वही है ना कि सीखना चाहो तो कभी भी कुछ भी सीख सकते हो। तो ये ना बहुत अच्छा लग रहा है ये, ये वाला। तो इसकी तय करके मैं रख दूंगी और जब डालना होगा हैंगर से निकाल लूंगी। और मेरे को ना, मैंने परसों एक गरम सूट और स्वेटर धोई थी मैंने, वो ना कल सूखी और वो ना ही आज सूखी। कल और फिर फैलाऊंगी उसको, तब जाके शायद सूख जाए। तो इसकी मैं तय कर लेती हूँ। और आज तो है ना सूर्य भगवान बिल्कुल भी नहीं निकला, बहुत ज़्यादा ठंडी हवा चल रही है, बहुत ही ज़्यादा। ये हो गया पूरा सूट, कैसा लग रहा है? तो इसको मैं रख देती हूँ।
तो जी अभी टाइम शायद नौ बज गए होंगे, तो मेरा काम सारा हो गया है और अभी मैं फ्री हो गई हूँ और अपने कम्बल में मैं बैठ गई हूँ। अब मैं करूँगी थोड़ी सी एडिटिंग और एक जो कल व्लॉग डालना है उसकी एडिटिंग करूँगी, तो आपको टाइम से मिल जाए व्लॉग देखने के लिए। तो इस व्लॉग का मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। मिलती हूँ आपसे नई ऊर्जा के साथ एक और नए दिन में। अपना और अपने परिवार का ढेर सारा ख्याल रखना है। Till then take care, bye bye.